Hello friends, welcome to Samadhan education. आज हम लोग बात करेंगे यूपीपीएससी को लेकर क्या बड़ी अपडेट है, इसके बारे में बात करेंगे। आगे बात करेंगे मुख्यमंत्री को पत्र लिखा गया है और हाईकोर्ट ने यूपी सरकार को फटकार लगाई है, इसके बारे में बात करेंगे। आगे बात करेंगे UPPCS 2021 को लेकर बात करेंगे। तो सबसे पहले हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा, हमारे चैनल पर अपडेट रहने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। आप हमको इंस्टाग्राम पर फॉलो करना चाहते हैं, इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, मैं जी डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है। तो बात कर लेते हैं, इसको मैं टेलीग्राम चैनल पर डलवा दूंगी, आप वहां जाकर देख सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो इसमें कहा गया है, प्रेस विज्ञप्ति, युवा मंच मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को लिखा पत्र, हालात सामान्य होने के बाद PCS प्री परीक्षा आयोजित करने और इस समयावधि में परीक्षा परिणामों समेत सभी लंबित मामलों को निस्तारित करने की मांग की। तो इसकी मांग की गई है। तो इसे आप पूरी तरह टेलीग्राम चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो इसको मैंने आपको कल बताया ही था, तो इसे आप टेलीग्राम चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो इसमें कहा गया है, PCS 2021 प्रारंभिक परीक्षा 13 जून को शहर के केंद्रों में ही होगी। तो आपकी जो PCS 2021 की प्री परीक्षा है वो 13 जून को ही कराई जाएगी। तो इसको लेकर स्टूडेंट पोस्टपोन करने की मांग कर रहे हैं, क्योंकि आप देख ही रहे हैं कोरोना के केसेस दिन पर दिन बढ़ रहे हैं। तो इस टाइम हालत सही नहीं है, तो सभी स्टूडेंट चाह रहे हैं कि ये परीक्षा 13 जून को ना कराई जाए। तो इस परीक्षा के लिए स्थगित करने की स्टूडेंट मांग कर रहे हैं। तो आगे देख लेते हैं, इसमें कहा गया है, वैश्विक महामारी कोरोना की दहशत के बीच उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने PCS 2021 की प्रारंभिक परीक्षा की तैयारी शुरू कर दी है। प्रारंभिक परीक्षा 13 जून को सूबे के 23 जिलों में दो पालियों में, तो सुबह 9:30 से 11:30 और 2:30 से 4:30 बजे तक आयोजित होगी। प्रति अभ्यर्थी को बैठने के लिए 2 वर्ग मीटर की जगह दी जाएगी। प्रत्येक केंद्र पर 500 अभ्यर्थी परीक्षा देंगे। तो आयोग ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है। 13 जून को आपका एग्जाम कराया जाएगा, लेकिन स्टूडेंट चाह रहे हैं कि इस परीक्षा को पोस्टपोन कर दिया जाए। तो आगे देख लेते हैं, इसमें कहा गया है, इसको मैं टेलीग्राम चैनल पर डलवा दूंगी, आप वहां जाकर देख सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो इसमें कहा गया है, कोरोना को लेकर योगी सरकार को हाईकोर्ट ने फटकारा, जज बोले हाथ जोड़कर कर रहे हैं लॉकडाउन लगाएं। तो जज हाथ जोड़कर विनती कर रहे हैं कि लड़ कि लॉकडाउन लगाया जाए।
तो देख लेते हैं, इसमें कहा गया है, इलाहाबाद हाईकोर्ट ने एक बार फिर उत्तर प्रदेश सरकार को दो हफ्ते का लॉकडाउन लगाने का सुझाव दिया है। जज ने बुधवार को कहा कि यूपी में स्थिति नियंत्रण से बाहर है, ऐसे में हाथ जोड़कर यूपी सरकार से अनुरोध है कि दो हफ्ते के लिए बड़े शहरों में लॉकडाउन लगाएं। तो लॉकडाउन का अनुरोध किया गया है। तो आगे देख लेते हैं, आगे कहा गया है, उत्तर प्रदेश में कोरोना के बेकाबू हालत को लेकर इलाहाबाद हाईकोर्ट ने योगी आदित्यनाथ सरकार को फटकार लगाई है। कोर्ट ने सवाल किया कि यूपी पंचायत चुनाव तो कोर्ट ने सवाल किया कि यूपी पंचायत चुनाव में कोरोना गाइडलाइंस का पालन क्यों नहीं किया गया। इसके अलावा कोर्ट ने हाथ जोड़कर एक बार फिर यूपी सरकार को चौदह दिन के लिए बड़े शहरों में पूर्ण लॉकडाउन लगाने का सुझाव दिया है। तो आगे देख लेते हैं, बता दें इसके लिए पहले भी इलाहाबाद हाईकोर्ट ने प्रदेश के पांच शहरों में पूर्ण लॉकडाउन लगाने का आदेश दिया था, जिसे सरकार ने मानने से इनकार कर दिया था। तो आगे देख लेते हैं, क्योंकि हालात सही नहीं है इसलिए पंचायत चुनाव ड्यूटी में लगे 135 कर्मियों की मौत, हाईकोर्ट ने लगाई चुनाव तो हाईकोर्ट ने लगाई चुनाव आयोग और सरकार को फटकार, तो हाईकोर्ट ने फटकार लगाई है। तो आगे देख लेते हैं, आगे इसमें कहा गया है, बता दें कि उत्तर प्रदेश में पिछले 24 घंटे के भीतर उनतीस हजार आठ सौ चौबीस नए मामले सामने आए हैं। ऑक्सीजन की कमी, बेड की किल्लत और जरूरी दवाओं के अभाव में बीते कई दिनों से कई मरीजों की जान चली गई। इन सभी तथ्यों को ध्यान में रखते हुए इलाहाबाद हाईकोर्ट ने बुधवार को प्रदेश की योगी आदित्यनाथ सरकार को जमकर फटकारा। कोर्ट ने कहा कि प्रदेश की स्थिति नियंत्रण से बाहर चली गई है, डॉक्टरों की कमी, ऑक्सीजन नहीं, तो आप जान ही रहे हैं स्थिति क्या है कि डॉक्टरों की कमी है, ऑक्सीजन नहीं है, L one L two hospital नहीं है, कागजों पर सब कुछ अच्छा है लेकिन ज़मीन पर सुविधाओं की भारी किल्लत है। यह बात किसी से छिपी नहीं, आप देख ही रहे हैं, कहा जाता है कि सारी व्यवस्था है, सब कुछ सही है, लेकिन फिर भी आप देख ही रहे हैं कि स्थिति क्या है, कोई सुविधा नहीं मिल रही है, मरीजों को इलाज नहीं मिल पा रहा है। तो देख लेते हैं आगे कहा गया है, कोरोना से जुड़े मामले की सुनवाई करते हुए जस्टिस सिद्धार्थ वर्मा ने आगे कहा कि हम आपसे, योगी सरकार से हाथ जोड़कर आपसे अपने विवेक का इस्तेमाल करने का अनुरोध करते हैं। जज ने कहा कि अगर राज्य के हालात नियंत्रण में नहीं है तो दो हफ्ते का लॉकडाउन लगाने में देरी न करें और अपने नीति निर्माताओं को सुझाव दें। तो नीति निर्माताओं को सुझाव देने का कहा गया है। हाईकोर्ट ने पंचायत चुनाव ड्यूटी में लगे 135 शिक्षकों की मौत पर भी सरकार से सवाल किए हैं। तो जाहिर सी बात, जो पंचायत चुनाव में ड्यूटी लग रही है तो काफ़ी शिक्षकों की मौत हो चुकी है और ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में संक्रमित भी हो चुके हैं।
तो आगे देख लेते हैं, इसको आप पूरी तरह टेलीग्राम चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो आगे देख लेते हैं, आगे कहा गया है भ्रष्टाचार मुक्त मोर्चा के अध्यक्ष कौशल सिंह ने कहा है, तो इसको देख लेते हैं। इसमें कहा गया है वर्तमान परिस्थिति को देखते हुए आयोग द्वारा परीक्षा कराने का कदम किसी भी प्रकार से उचित नहीं है। जहां प्रत्येक व्यक्ति स्वयं परिवार व दोस्तों का जीवन बचाने में लगा है, वहां परीक्षा दे पाना संभव कैसे है। इसके लिए आप सभी लोग तय करें कि परीक्षा 13 जून को होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए। यदि नहीं होनी चाहिए तो लोक सेवा आयोग एवं मुख्यमंत्री को मेल और ट्वीट करें। तो इसके लिए सुझाव दिया गया है। तो UPPCS 2021 के स्टूडेंट परीक्षा स्थगित करने की मांग कर रहे हैं। आप सभी स्टूडेंट मुझे कमेंट करके बताएं परीक्षा स्थगित होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, क्योंकि आयोग ने 13 जून को परीक्षा कराने की तैयारी शुरू कर दी है। तो आयोग ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है। तो आप सभी स्टूडेंट अपनी राय जरूर दें, आप सभी स्टूडेंट जरूर बताएं कमेंट करके कि परीक्षा होनी चाहिए या परीक्षा स्थगित होनी चाहिए, क्योंकि इस टाइम कोरोना की स्थिति आप सभी स्टूडेंट जान ही रहे हैं, केसेस बहुत ज़्यादा हैं, तो परीक्षा हो पाना संभव नहीं है। लेकिन आयोग ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है और आयोग का कहना है कि परीक्षा 13 जून को ही कराई जाएगी। लेकिन स्टूडेंट, स्टूडेंट में डर है क्योंकि कोरोना केसेस बहुत ज़्यादा है, तो स्टूडेंट इस परीक्षा को नहीं देना चाहते हैं जब तक कोरोना की स्थिति सही नहीं हो जाए। स्टूडेंट चाहते हैं कि कोरोना की स्थिति सही होने के बाद UPPCS 2021 का एग्जाम कराया जाए। तो आप सभी स्टूडेंट को अपना सुझाव, अपनी राय देनी होगी कि इस परीक्षा को स्थगित किया जाए या इस परीक्षा को 13 जून को ही कराया जाए। तो आप सभी स्टूडेंट कमेंट करके ज़रूर बताएं। और आप इसमें बताया गया है तो मुख्यमंत्री को और लोक सेवा आयोग को मेल और ट्वीट भी करना होगा। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलता है आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, जय हिंद, जय भारत।